नमश्कार इसमें आपे लाइव तस्वीरे हर्याना के करनाल से देख रहे हैं इस बच्चे की लाइव तस्वीरे आप देख सकते हैं तीन से चार साल जो है इसकी उम्र अभी तक जो है अंदाजा लगाया जा रहा है जो बच्चा अपने माबाप से बिचर चुका है हमारी कि घर से निकला था कुछ बताने में हाला कि अब यह सक्षम नहीं है हमारी आप लोगों से अपील यही रहेगी विडियो को जादा से जादा शेयर जरूर कीज़ेगा कि पहले भी जितनी बार भी ऐसा हुआ है कि बच्चे अपने माबाप से बिच्छड़ा है तो हमेशा आ करेंगे बच्चे से पूछताच करने की कोशिश करेंगे कि कहां से वो आया है बच्चे क्या कुछ बताना चाहोगे कहां से आयो आप कहां से आयो ममी बापा के पास जाने जाने तो आये कहां से वो बताओ तो आप देख सकते हैं हाला कि बच्चा ये नहीं बता पा रहा है कि वो कहां से आया है या उसके माबाप कौन है सिटी थाने से समय आप लाइव तस्वीरे देख रहे हैं जो पुलिस के करमचारी हैं यहापर उनके द्वारा बच्चे को बिस्किट खिलाया गया ताकि बच्चा यहाँ पर राम से बैठ सके किसी तरीके से डरे ना बहुत ही छोटा बच्चा है आपके एक शेयर से शायरी अपने माबाप से मिल सकता है क्योंकि शायर कोई ऐसा हो सकता है जो इनके माबाप को जानता हो या इसके माबाप किसी के घर काम करते हो या किसी भी त पूलिस हमारे साथ यहां पर मौझूद है सिटी थाने से एक बार हम उन से जानना चाहेंगे कि क्या कुछ जानकारी उन्हें अभी तक पता लग पाई है इस बच्चे के बारे मैम क्या कुछ बताना चाहेंगे इस बच्चे ने कुछ बताया है कि कहां से आया है या किसी तरीक आप लोगों ने अपना सायोग दिया और इसी तरीके से बच्चे अपने माबाप से मिले आप लोगों से अपील यह रहेगी इस वीडियो को शेयर जरूर कीज़ेगा ताकि ये बच्चा भी अपने माबाप से जो है मिल सके तीन से चार साथ जो है इसकी उम्र बताई जा रही है और आलग की बताने में इस अक्षम नहीं है कि ये कहा से आया है किस के पास से आया है कहां पर इसके माबाप है लेकिन आप इस विडियो को शेयर करेंगे तो आप देख सकते हैं लाइव तस्वीरों में सिटी एसेचो जो है वो यहाँ पर मौके पर मौझूद है जैसे ही उन्हें जानकारी मिली कि एक बच्चा जो है वो थाने में पहुँचा है इसके माबाप कहां पर है कौन है इस बारे में नहीं पता लग पाया है पुलिस के टीम द्वारा भी कोशिश की गई कि बच्चों से पूचताच की जाए लेकिन इस बच्चे ने कुछ अभी तक नहीं बताया क्योंकि वो बता नहीं पा रहा है आप देख सकते हैं किस तरीके से बिस्किट जरूर खा रहा है कोशिश यह की जा रहे है कि बच्चा डरे ना और अराम से शांती के महौल में जो है जानकारी दे सके कि इसके माबाप कौन है और यह कहां से आया है तो जो अभी आपसे भी अमें प्रार्था भी रहेगी पॉब्लिक से जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इस बच्चे की पिक्चर को देख रहे है ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि यह बच्चा अपड़े माबाब के पास सुरक्षित हतों में पहुंच प्लीज एसे चो सिटी का नंबर है मैं आपको अपना नंबर देता हूं 972999 0711 9799 9711 इस नंबर पर कॉल करके किरिपया सुचित करें और अपने बच्चे को सुरक्षित हां से ले जाए तो जैसा कि सर ने बताया कि अगर आप इस बच्चे को जानते हैं इसके माबाब को जा हो तो आप लोग भी और करनार बेक नंबर पर कॉल कर सकते हैं जो कि 98120Autrosi 157 इंसपेक्टर सी एच टी इंसपेक्ठर सीचाह जो है इहाँ पर उनके नंबर पर आपकर सकते 9723999 07 2021 इस नंबर या फिर कानलो की कि इसके माबाब सकते हैं इस चोटे बच्चन को जो है आप कि ना जाने कब से अपने माबाब से जो है बिछड़ चुका है पहले हाला कि ये ट्राफिक बूत पर था और जब वहां पर काफी देड़ तक इसके माबाब नहीं आए तो जो वहां के पुलिस कर्मी है वो इने सिटी थाने में लेकर पहुंचे जहां से आप इसमें लाइव स्वीरे देख रहे हैं और हमारी आप लोगों से यह अपील रहेगी क्योंकि अपने आप में ही सोशल मीडिया में काफी जादा ताकत जरूर है कि आपके एक शेयर से जो है पहले भी काफी बार काफी बच्चे अपने माबाब से मिले हैं काफी बुज़र्ग अपने योग देना है करनाल ब्रेकिंग न्यूस का साथ दीजिए सिटी थाना एसचो की जो टीम है उनका साथ दीजिए और इस बच्चे को जो है इनके माबाब से जरूर मिलवाईएगा आप देख सकते हैं बच्चे से हमने हाला कि पहले भी पूछने की कोशिश जरूर करी एक ब हाला कि बच्चा यहाँ पर कुछ भी नहीं बता पा रहा है हमने आपको स्टार्टिंग से ही बच्चे की जो तस्वीरे है वो दिखाई है एक बर फिर से मैं अंत में आपको बच्चे की फोटो दिखाना चाहूंगी लाइव तस्वीरे दिखाना चाहूंगी आप लोग इस इसे शेर कीजिए इस बच्चे को इसके माबाप से मिलवाईए ताकि ये भी अपने घर में जा सके आप देख सकते हैं हाला कि अब बच्चा जो है यहाँ पर बिस्किट खा रहा है प्रियास जो पुलिस की टीम है उनके द्वारा भी यही किया जा रहा है कि बच्चे को एक श शेर करके इस बच्चे को इसके माबाप से मिलवाना है लाइफ तस्वीरे हमने आपको दिखाई सिटी थाने से किस तरीके से तीन से चार साल का बच्चा जो की हाला कि पहले ट्राफिक बूत पर था और जब वहाँ पर उसके माबाप का कुछ भी पता नहीं लग पाया तो उसके बाद जो है इस बच्चे को सिटी थाने में जो है लेकर आए और अब आप देख सकते हैं सिटी थाने से लाइफ तस्वीरे बच्चे से हमने बाचीत करने की प्यास जरूर करी लेकिन यहां पर बच्चा जो है कुछ बता नहीं पारा है लेकिन हमारी आप लोगों से पील ही रहेगी इस वीडियो को जितना जादा हो सके शेयर जरूर कीज़ेगा इस बच्चे को इसके माबाप से मिलवाना है हो सकता है करनाल का या आसपास के अरिया का या बच्चा हो या काफी अब क्यूंकि लॉक्टाउन के चलते काफी हमारे मजदूर ऐसे भी है जो की पै आप इस समय लाइव तस्वीरे देख रहे हैं बच्चे को यहां पर पुलिस कर्मी जो है वो लेकर आए ताकि यहां पर बच्चे की देखभाल भी की जा सके और साथी साथ अकर इसकी कोई भी जानकारी मिलती है इनके पैरेंस की तो यहां से वो लेके जा सके एक बर फिर से हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं 98120-0133 यानि की 98120-01353 आप इस पर कॉल करके बता सकते हैं कोई भी जानकारी अगर आप लोगों को है पहले भी हमने आपको दिखाया था किस तरीके से एक बुजर्ग जो है वो अपने बच्चों से जो है बिछड गए थे और लाइव के द अपने माबाप से मिल सके क्योंकि बच्चा खुद से बताने में सक्षम नहीं है कि वो कहां से है उसके माबाप कहां पर है या वो कहां से आया है कैसे आया है तो हमारी आप लोगों से बार बार यही अपील रहेगी इस वीडियो को जादा से जादा शेयर जरूर कीज़ेग है हर आदमी का निकलना भार ठीक नहीं है बिना काम की निकले देखिए जो इतने छोटे बच्चे को नेकल कहीं बाहर निकले हैं या उनसे कहीं छूट गया तो इसमें आप चूक का इंदाज़ा लगा सकते हो कितना बड़ा वो गलती खुद भी बाहर आ रहे हो बच्चा बिन देखिए आप इस शोशल मीडिया के माद्यम से आपको अपील रहेगी देखिए पहले भी जब भी अपील किया आप लोगों ने बड़ा अच्छा साहत दिया है शोशल मीडियों के माद्यम से बच्चा अपने सुरक्षित हाथों में चला गया अपने माबब के पास तो हम जादा से जादा शेयर करोगे इस चोटे बच्चे को अपने माबाद तक पहुचाने के लिए इसको शेयर करेंगे और य Prince hearts in इसने एससे यह सुरक्षित हाथ Clockы दो है जो फाइर ब्रेगेट का हमारी बूत है वहां के नस्दीक बच्चा मिला था और उसके माबाप दोनों जो है वो एक हस्पताल में काम करते तो बच्चा अकेला जो है घर से बाहर निकल गया तक कही ना कही लापरवाही इसमें पैरेंच की भी देखने को मिलती है तो आप ल फिर से मैं आपको अंतवी नंबर जरूर बताना चाहूंगे अगर आप लोग सिटी थाना एसे जो जो है उन्हें फोन करते हैं तो उनका नंबर है 972999-071 और अगर आप लोग करनाल ब्रेकिंग निउस के नंबर पर फोन करते हैं तो 98120-01353 पर आप लोग कॉल करकर हमें ब आप से मिलवाया जा सके उर्विशी चावला करनाल ब्रेकिंग निउस करनाल